यस्यकारुण्यलेशेन सरवं सरवत्रसिद्धती संकल्पितमनाधिष्टं संस्कृत समाराध केभ्या नमुनमह प्रियाह शिक्षार्थिनह राष्ट्रिय मुक्त विद्यालई शिक्षा संस्थानम नोएडा उत्तर प्रदेशह इत्यस्य स्टूडियो मद्दे भवताम समेशाम स्वागतम व्याहरामी उच्चतर माध्यमिक अक्षायाह पाठ्य क्रमत्वेन निर्धारितम संस्क्रत साहित्यम तत्र संस्क्रत साहित्ये दशमम पाठ्यम स्विक्रित्य अहम अत्र उपस्थितोस्मी दशमह पाठ्य वर्तते शिवराज विजये योगी राज समवाद हा तदनू पूर्वस्मिन पाठ्य अस्माभी चर्चितम वटु समवाद हा वटु समवादे पी प्रामुखेन ये विशया चर्चिताह ते संती आरंभे भग्वतह भाशकरस्य महिमा वर्णनम तत्रा पी प्रामुखेन ते शाम सकल संसार नियोजकत्वम तदनू गौर वटो हो स्वरूपम तदनू श्याम वटो हो स्वरूपम अथच अनंतरम योगिराज आगमन वृत्तांतम एदम सर्वम अस्माभिही विस्तरेन चर्चितम तरही अस्मिन पाठे अस्मिन दशमे पाठे वयम चर्चयामह शुराज विजय योगिराज समवादह इस योगिराज समवाद में तरही चलामह मूलपाठम प्रती अथ योगिराजम संपूज यावदिहितम किमपी आलपईतुम तावत कुटिरात अश्रूयत तस्या एवबालिकायाह सकरुणरोधनम अथ इसके अनंतर योगिराजम संपूज अर्थात योगिराज का पूजा सतकार सम्मान इत्यादी करने के पश्चाद यावद इहितम जैसे ही उन्होंने चाहा इहितम चाहा किमपी आलपईतुम कुछ बोलना चाहा कुछ कहना चाहा तावत तभी कुटिरात अश्रूयत कुटि से जो निकठी विद्यमान थी उस कुटि से अश्रूयत सुनाई पड़ा तस्या एव बालिका आया हा सकरून रोधनम उसी बालिका का सकरून रोधनम करूना सहित रुदन सुनाई पड़ा जो की पिछले पार्ट में हमने जाना था एक बालिका जो यवन के त्रास से आश्रम के निकठस्त वनों में भटकते हुए रोती बिलगते हुए प्राप्त होई थी गौर वटू को उसी बालिका की यहाँ चर्चा हो रही है ततह किमीती इसके पश्चात किमीती यह क्या है कुता आईती यहाँ आवाज कहाँ से आ रही है कथमीती आखिरया कैसे हुआ प्रिछा परवशे इस प्रकार जानने की इच्छा के पराधिन होकर वशी बहुत होकर ब्रह्मचारी गुरुना बालिकाम सांत्वईतुं वटूम आदिश कथितम जब इस प्रकार योगी राज के इच्छा हुई जानने की तत्पष्चाद ब्रह्मचारी के जो गुरूद थे उन्होंने बालिका को सांतोना देने के लिए शाम वटू को आदेश देकर इस प्रकार कहा जैसे कि हम देख रहे हैं यह जो बालिका थी जो लगभग सप्त वर्ष कल्प की थी यानि लगभग सात वर्ष की अवस्था को प्राप्त थी जो बालिका जंगल में यवन युवक के द्वारा अपरित थी उसी बालिका की इस यहाँ पर चर्चा हो रही है इसमें जो विशेश पद आये हैं जिनमें समास इत्यादी हमें जानना है प्रिच्छा परवशे प्रिच्छा नाम जिग्यासा ज्यातुम इच्छा जाननी की इच्छा तस्याह प्रिच्छायाह परवशह पराधीनह प्रिच्छा परवशह तस्मीन परवशे एवं अत्र तत्पुर्ष समासह द्रिष्टि गोचरो भवती वासह अत्र कुटी पदम प्रयुजते तस्यकृते अमरकोशे शब्दाह संती वासह कुटी ही द्वयोह शाला सभा संजवनम त्विदम चतुशालम मुनी नामतू पर्ण शाला उटज अस्त्रियाम इत्यादी शब्द वास कुटी शाला सभा समंजन चतुशाल पर्ण शाला यह सभी शब्द वास के लिए कुटी के लिए प्रांत के लिए प्रयोगत होते हैं इह सर्वत्र चूर्णक नामकम गद्दे विद्यते चूर्णकस्य लक्षणम वर्तते अकठो राक्षरम स्वल्प समासम चूर्णकम मतम यहाँ पे इस प्रसंग में हम जितना देख पा रहे हैं सर्वत्र हमें ऐसे पद प्रयोग दिख रहे हैं जहां पे कम से कम समास वाले शब्दों का प्रयोग हुआ है प्रकृति के वर्णन में और हम देखते हैं इससे पूर्व भी आचार्य ने समासांत पदों का अत्यधिक प्रयोग किया था एवं सर्वत्र हमें आचार्य का अलंकारों में अनुप्रास हो उपमा हो रूपक हो उत्प्रेक्षा हो इत्याजी सभी अलंकारों का प्रयोग बहुधा हमें द्रिष्टिगोचर होता है आगे बढ़ते हैं तत्र अग्रेसरामह भगवन श्रूयताम यदिकुतू हलम यह संपादित सायंतन कृत्ते अत्रैव पुशास्तरणम अधिष्ठिते मै परितह समासीनेशू छात्रवर्गेशू धीरह समीरं स्पर्शेन मंद मंद मांदोल्य मानासू व्रततिशू समुधिते यामिनी कामिनी चंदन बिंदव इवैंदव कौमुधी कपटेन सुधा धार इव वर्षती गगने अस्मन नीतिवार्तां सुष्रुशू इव मौनम आकलयत्सू पतग कुलेशू कौरव विकाश हर्षप्रकाश मुखरेशू चंचरीकेशू अस्पष्टाक्षरं कंपमान निश्वासं शलततकंठं घरगरितस्वनं चितकारमात्रं दीनतामयं अर्थात इसके पश्चात ब्रह्मचारी गुरू इस संपोन वृत्तांत को जिसके विश्टांत के विशय में योगिराज जानना चाते हैं उसे स्पष्ट करते हुए कहते हैं शुरुयताम यदि कुतूहलम यदि आप में आश्चरी की भावना है कुतूहल है तो निश्च कंएं के नित्यनयमितिक कर्मो को संपाधित करने के पश्चात अत्रईवा इसे स्थान पर कुशा आस्तरणता जो विश्टित होते हैं तो जब कुशा स्तरणव अधिश्छित है कुशा के आसन पर अधिश्छित हो जाने पर मई मेरे द्वारा परितह समासीन जू जातरवर्ग जा जाने झातर समू के द्वारा अपने अपने आसनों पर बैठ जाने के पश्चात यहां हमें सर्वत्र जो है सती सप्तमी दिख रहे हैं जिसे भाव सप्तमी या सती सप्तमी कहा जाता है यस्यच भावेन भाव लक्षनम जिससे अन्य भाव का द्योतन हो उसमें यहां प्रयोग होता है यहां प्रायशह काव्य में और भी अधिक स्पष्टता और भी अधिक न बिखार लाने के लिए सुन्दरता लाने के लिए इस सतिसप्तमी का प्रयोग किया जाता है। यामिनी रूपी कामिनी यामिनी रूपी नाइका के चंदन बिंदो इवे इंदो जिस प्रकार किसी नाइका के ललाट पर चंदन बिंदू का तिलक होता है। कौमदी कपटेन कौमदी कहते हैं चंदर की जोसना को चंदर की किरन को कौमदी कपटेन मानो इस वह इंदू वह चंदर जो है कौमदी के कपट से यानि अपने किरनों के व्याज से सुधा धाराम इव वर्षती गगने। सुधा अमरित, अमरित की धारा आसमान में वर्षा करते हुए। असमन नीती वारताम सुष्रुशुशु इव मौनम आकलयत्सु पतग कुलेशु। असमन नीती वारताम उस समय उस कुशास्तरन पर बैठे हुए ब्रह्मचारी गुरु अपने छात्रों के साथ, ब्रह्मचारियों के साथ नीती वारता में तल्लीन थे, नीती वारता में लगे हुए थे और उसे मानों ऐसा प्रतित हो रहा है कभी कहना चाह रहा है कि उन ब्रह्मचारी गुरुओं की नीतिवार्ता को सुनने की इच्छा से ही मौनम आकलयत्सू पतग कुलेशू संपूर्ण पक्षी समुदाय ने मौन धारन कर लिया हूँ कौरव विकास हर्षप प्रकाश मुखरी एशू चंचरी केशू कौरव कहते हैं कुमद को कुमदीनी जो है चंद्र की जोसना से प्रफुलित होती है खिलती है विकास को प्राप्त होती है उसी की चर्चा यहां की जारी कि कौरव विकास कुमदीनी के विकसित होने से हर्षप को प्रकाशित यानि अभिव्यक्त करके करने के लिए मुखरित हुए चंचरी के शो यानि भ्रमर्समुदाई के भ्रमर्समुदाई जो कौमुदी को देख करके उसके विकास को देख करके अब उनकी अभिव्यक्ति को देख करके मुखरित हो जाने पर अस्पष्ट अक्षरम स्पष्ट नहीं थे जिसके अक्षर ऐसे कंपमान निश्वासम कापते हुए निश्वास से जिसके सांसे काप रही थी शलतत कंठम कंठ यानि गला रूंधा हुआ था भरा हुआ था घर घरीत स्वनम आवाज में घर घर जैसी आवाज हमें स्वर सुनाई दे रहा था यानि रूंधा हुआ चितकार मात्रम केवल आवाज मात्र थी ऐसे रोने में जिसमें रुदन की अपेक्षा आवाज है बहुत थी सहायता की अपेक्षा है बहुत थी दीनतामयम अत्यंत दारुनने युक्त अत्यंत देन्य भाव से युक्त अत्यवधानत्वात अत्यवधान श्रव्यत्वात, अवधान कहते हैं सावधानी, अत्यन्त सावधानी के साथ श्रव्यत्वात सुनने पर अनुमित दविष्ठम ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि दविष्ठम यानि अत्यन्त दूरी से, अत्यन्त दूरी से यह क्रंदनम, यह रोना, यह रुद अश्रोशम सुनाई पड़ रहा था तो ब्रह्मचारी गुरु उस अवस्था को सायंतन काल के संपूर्ण प्रक्रिया को वहाँ पर बता रहे हैं इस मूल पाठ में आईए इसके कुछ विशेश शब्दों को समझते हैं संपाधित सायंतन क्रित्यानी सायंतन क्रित्यानी संपाधितानी सायंतन क्रित्यानी येन संपाधित सायंतन क्रित्या तेन संपाधित सायंतन क्रित्या यहाँ पे पूर्व में कर्मधारे समास और अनंतर बहुब्री समास हुआ है जिससे ये संपूर्ण पद निर्मित हुआ ह यामिनी कामिनी चंदन बिंदव यामिनी एवक कामिनी कर्मधारयह पुनहा चंदनस्य बिंदुहु चंदन बिंदुहु शष्टी तत्पुरुशह तदनु यामिनी कामिन्याहा चंदन बिंदु यामिनी कामिनी चंदन बिंदव तस्मिन्च यामिनी कामिनी चंदन बिंदव एवं प्रकारेन अत्र समासह वर्ततेन। मुखराह कैरव विकाश हर्षप्रकाश मुखराह तेशु कैरव विकाश हर्षप्रकाश मुखरेशु एवं विधाह अत्र समासह संती। सुश्रुषुः श्रुषरुष्रुणे इत्यार्θη इत्यस्माद्धातो हो इछार्थे संप्रत्तया तदनु उ прत्तया सनाशनिसभिषयु इतने न ऊहु प्रत्यक्रते सुष रुष उहू एती सब्द निश्पत्ती भ lotion तदनुं हिमांशुष चंद्र मास चंद्र इंदू कुमद बांधवा इत्यादय शब्दा चंद्रस्य कृते प्रिुण जनति चंद्रिका कौमदी जोसना इत्यादया शब्द चंद्रस्य प्रकाश भवती तस्य कृते वर्तते असमिन गद्य खंडे इवपदेन उत्प्रेक्षा अलंकार ह। संभावना प्रकट की जाती वहां उत्प्रेक्षा लंकार होता है यामिनी कामिन्या आरोप वशाद अत्र रूप का लंकार होता है यामिनी रात्री में कामिनी का आरोप यानि नाईका का आरोप किया गया है अतहां यहां पर रूप का लंकार भी द्रिश्टिगोचर होता है जहां आरोप किया जाता है, वहां रूपकलंकार होता है, रूपा रूपा तु रूपकम. अग्रेसरामह, तत्क्षणमेवच, कुताइदम, किमिदमिती, दृष्यताम, जायताम, इत्यादिश्य, छात्रेशु, विस्रिष्ठेशु, ख्षणानंतरं, छात्रेणैकेन, भयभीता, सवेगं, अत्यूष्णं, दीरगं, निश्वसती, म्रिगीव, व्याग्रा, आग्रा अश्रुप्प्रवाहेहि, स्नाता, सवेपथुहु, कन्येका, अंके निधाय, समानीता, चिरान वेशने नापिच, तस्याहा, सहचरी, सहचरोवा, नप्राप्तह, तामच, चंद्रकलयेव, निर्मिताम, नवनीते नेवरचिताम, म्रिणाल गवरिम, कुंदकोरका ग्रदत सक्षोभं, रुदतिम, अवलोक्य, अस्माभिरपी, नपारितम, निरोधुम, नयनवाशपानी, सरलार्थम, अवगच्छामह, तक्षण मेव, उसी क्षण, उसी पल, जब उस बालिका का करुण करंदन, बहुत दूर से हमें सुनाई दे रहा था, उसी पल, कुत इदम, य जह क्या है, दृश्यताम, देखो, ज्यायताम, जानो, इस प्रकार इत्यादिश, इस प्रकार आदेश देने पर, छात्रेशू, विशिश्टेशू, छात्रों के सभी और चले जाने पर, क्षणाद अनंतरम, क्षणान अनंतरम, क्षण भर मात्र में, क्षण भर की दूरी में, क्षण भर के पस्चाथी, छात्रेन एकेन, एक छात्रने, भय भीता, सवेगम, अत्यूष्णम, भय से भीत, यानि डरी हुई, डर्क से डरी हुई, सवेगम, अत्यूष्णम, अधिक ही उश्न दीरगम निश्वसती और लंबे लंबे श्वास लेती हुई मृगीव व्याग्रा आग्राता जैसे एक हिरनी को व्याग्र सूंग ले यानि देख ले और उसके शिकार के लिए प्रवर्त हो जाए उस समय मृगी की जो अवस्था होती है उसी अवस्था को कवी यहां क करदे उसी स्थिती को वहबाली का प्राप्त थी अश्रुप प्रवाही सनाता आसुओ कि लगातार प्रवाह से मानो उसके नेतर से निरंतर अश्रुप प्रवाह अश्रुधाराय बहर रही थी और उन इक बालिका को अपने अंक यानी गोद में लेकर के वह बालक आश्रम में प्रविष्ट हुआ आश्रम में पहुँचा चिरान वेशने नापी बहुत लंबे समय तक अनवेशन करने पर भी तस्याहा सहचरी सहचरोवा नप्राप्त हा उस बालिका का कोई भी सहचरत्वा कोई सहचरी सखा या सखी मित्र वगर नहीं प्राप्त हुए कोई भी साथे उसका नहीं प्राप्त हुआ ताम्च चंद्रकलयेव निर्मिताम उसे और वह बालिका किस प्रकार कि थी आगे कभी कहते हैं कि चंद्रकलयेव निर्मिताम मानो उसे परमेश्वर ने चंद्रकला से ब राप्त वहां बालिका थी नवनीत नेवर मानों नवनीत यानि हैंगवीन अर्थत में मक्खन वहां वहां इतनी को मल वहां वहां बालिका थी जिसमें दुख्द के समान वहां श्वेथ दार्त विद्यमान रहता है उसी से यहाँ उपमा दे रहे हैं कवी कह रहे हैं मृनाल गौरिम मानो वहां मृनाल के समान गौर भाव को प्राप्त थी गौरी थी कुंद कोरका ग्रदतीम कुंद पुष्प के कोरक यानि कली कुंद कोरका ग्रदतीम कुंद पुष्प के कली के स जैसे उसके छोटे छोटे और बहुते शुब्रदात थे सफेद दात थे सक्षोभम अत्यंत क्रोज के साथ अत्यंत रुधिरभाव के साथ अत्यंत रुधतीम रोती हुई अवलोग के उसे देख करके उस बालिका को इस अवस्था में देख करके अस्मा भी रपी न पारितम निरोध्धुम नयनवाशपानि हमारे द्वारा भी अपने नयनवाशपों को अपने नेत्रों से निकलने वाले अश्रुवों को न रोका गया हम भी अपनी आखों से आसु बहाने से अपने आपको नहीं रोक सके आईए इस मूल पाट के कुछ विशिश्यतम शब्दों को समझते हैं कुंद कोरकाग्रदतीम अत्र कुंदानाम कोरकाणी कुंद कोरकाणी 6 तत्पुरुषह तदनु कुंद कोरकाणाम अग्राणी कुंद कोरकाणी कुनह 6 तत्पुरुषह कुंद कोर का ग्राणी इव दन्ताह यस्यासा कुंद कोर का ग्रदती ताम कुंद कोर का ग्रदती एवं प्रकारेण अत्र तत्पुरुष समासह पूरवं तदनू बहुब्रही समासह अत्र भीती शब्दह प्रयुक्तवान कवी भीती इत्यस्य कृते दरह स्रावह भीती ही भीही साध्वन्सम भयम इत्यादह शब्दा अमरकोशे विद्यमाना संती तत्र निर्दिष्टाह संती सवेपथु हु वेप्रिकम्पने धातु अर्तते तसमात धातो हो अथुच परते भावे भावती अथुच परते कृते वेपथु शब्दह सिद्धती पूर्वं साइत्यस्य प्रयोगा सवेपथु हु चंद्र कलयेव निर्मिताम नवनीते नेव रचिताम इती उभैत्र संभावना वशाथ उत्प्रेक्षा लंकारह सर्वत्र इव इव पदेन संभावना दरिद्रिश्यते यहाँ पर मिनाल गौरिम यहाँ हम देख पा रहे हैं कोई भी उपमावाचक शब्द प्रयोग नहीं हुआ है इसलिए यहाँ लुपतो पमा है अग्रेसरामह तत्रमूलपाठह वर्थते अथ कन्यके माभाईशी उत्री त्वाम मातुह समीपे प्रापईश्यामह दुहितह खेदम्मावह भगवती भुंश्वकिंचित पिब पयह एते तव भ्रातरह यत कथईश्यसी तदेवकरिश्यामह मास्म रोधने प्राणान संशय पदविम आरूपया मास्म कोमलमिदम शरीरम शोक ज्वालावलीधम कार्शिही इती सहस्रधा बोधनेन तथमपी संबुध्धा किंचित दुगधम पीतवती इसके सरलार्थ को समझते हैं अथा कन्य के इसके पश्चाद जब उस बालिका को इस अवस्था में देखा और उसकी संपून अवस्था को देख करके ब्रह्मचारियों के गुरू कहते हैं हे कन्य के माभईशी मत डरो उत्री तुम्हारी माता के समीफ हम पहुचाएंगे दुहिता खेदम मावह दुहिता तुम खेद मत करो कश्ट मत करो दुख मत करो भगवती भूंश्वकिंचित कुछ तो ग्रहन करो कुछ तो थोड़ा सा जलपान करो पिभः पय जल ही पीलो एते तव भ्रहत रहा ये सभी ब्रह्मचारी यहाँ पर उपस्तित ये सभी तुमारे भ्रहता है भाई है यत कथ इश्चसी जो भी आपको होगे तदेव करिश्या महा हम सब उसी प्रकार से आपका स्वागत सत्कार करेंगे आपको जो भी अनुकूल लगता है वही कार्य कर मास्म रोधनेही प्राणान संशय पदविम आरोपय रोधनेही रोधनेही के कारण स्वविम के प्राणों को संशय पदविम मा आरोपय अपने प्राणों को संशय की अवस्था में मत ले जाओ अर्थाग ऐसी स्थिति में मत ले जाओ जहां हमें यह संशय हो जाए कि आप फिर्ट इस कोमल शरीर को शोक रूपी जौआला के मैं इस अपनि प्रकार सहस्रदा आपने हम सेख्डु प्रकार से अब草 प्रकार से किसी प्रकार से संबुध्ध समझ कर किंचित दुगधं पीतवती वह बाली का थोड़ा सा जल पी गई थोड़ा सा जल उस बाली का ने ग्रहन किया इसमें कुछ मुख्य शब्दों को समझते हैं माभाईशी ही लुंग लकारे मध्यम पुरुशैक वचने रूपमिदम भावती अभाईशी ही अभाईशीत अभाईश्टाम अभाईशु हूँ अभाईशी ही एवं तत्र रूपम भावती परम मांग योगे किम भावती अडागमस्य अभावः भावती लुंगलंग लिनिंग्शु अट उदात्था इत्त्यनेन यथा अडागम भावती तद अत्र निशिध्यते तस्माद भाहिशी ही इत्तेवरूपम्भवति पूर्वम् माईत्यस्य प्रयोगे सती। शोक ज्वालाव लीधम् शोक रूपा ज्वाला शोक ज्वाला अत्रापी मध्यंपदलोपी समासह शाक पार्थिवादिवत। शोक ज्वालाया अव लीधं शोक ज्वालाव लीधं एवं प्रकारेन अत्र समासा भविष्यती कार्शी ही पुनम पूर्ववत ही लुंगी मध्यम पुरुशाई कवचने रूपमिदम सिद्धती पूर्ववत नमांग योगे इत्तेनेन अडागमस्यत्रापी अभावाह द्रिश्यते शोक शब्दः कुर्वम प्रयुक्तः वर्तते तस्यक्रते अनेप शब्दासंति निर्धिष्ठासंति तरी एवं प्रकारेन असमाभिही बालिकायाह अवस्था किद्रिशी आसित एतत्त सर्वं वृत्तम जयत वयं सर्वे जात वन्ता अतह यत अस्मा भी ही अस्मिन पाठे अस्मिन भागे बालिकाया याद्रिशी स्थिती तस्मिन काले जाता नसा योग्या एवं सर्वं वृत्तांतं वयं जातवंतह धन्यवादा हा कि तूत्तां व्यवादा यृत्त।